नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस लेटेस्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं EPS 95 पेंशनरों को लेकर के आज की सबसे बड़ी अपडेट। जी हाँ दोस्तों, पूरी अपडेट, चार महत्वपूर्ण अपडेट, चार बहुत ही बड़ी अपडेट मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हर एक लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके। चलिए दोस्तों, बिना टाइम बर्बाद किए हुए सबसे पहले हम अपडेट की ओर बढ़ते हैं जो कि EPFO की तरफ से लगाई गई है। आज की अपडेट है, खाता धारक पूछ रहे हैं कि कब तक आएगा पीएफ का ब्याज, दीपावली पर नहीं हुआ ट्रांसफ़र। जी हाँ दोस्तों, इसी इसी से संबंधित <clears throat> इस अपडेट के बारे में बताया गया है। और दोस्तों, पेंशन बढ़ोतरी को लेकर के और भी दो तीन अपडेट और है, वो भी हम इस वीडियो के अंदर बताएंगे। वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से जुड़े खाता धारक दीपावली के मौके पर अपने पीएफ खाते में ब्याज का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन ये अभी तक उनके खातों में ट्रांसफ़र नहीं हुआ है। पीएफ का पैसा मुश्किल समय में काम आता है। इसके ज़रिए प्राइवेट कंपनियों में काम करने वाले और रिटायरमेंट के समय नौकरी गंवाने पर खाता धारक को एकमुश्त बड़ी रकम मिल जाती है। EPFO पीएफ पर अच्छा ब्याज देता है और कोरोना काल में दीपावली पर पीएफ का ब्याज ट्रांसफ़र नहीं होने से ट्वीट पर EPFO के आधिकारिक अकाउंट पर लोग पूछ रहे हैं कि उनके खाते में पीएफ का ब्याज कब आएगा। EPFO के आधिकारिक खाते पर ग्राहक शिकायत कर रहे हैं कि इस साल पीएफ का ब्याज कब तक आने की उम्मीद है। हालांकि EPFO की तरफ से इस पर कोई जवाब नहीं दिया गया है। ऐसा लगता है कि पीएफ खाता धारकों को अभी इंतज़ार करना होगा। दो किस्तों में आना है ब्याज। EPFO ने कहा था कि वह छः करोड़ से अधिक सदस्यों को वित्त वर्ष 2019-20 के ब्याज को दो किस्तों में देगा। EPFO को 8.50 फीसदी की दर से पीएफ पर ब्याज देना है। कोरोना महामारी और लॉकडाउन की वजह से उपजी गंभीर आर्थिक परिस्थितियों के कारण पहले आठ सॉरी आठ पॉइंट पंद्रह फीसदी ब्याज पहली किस्त में मिलेगा, बल्कि दूसरा है जो जो दिसंबर में मिलेगा जीरो पॉइंट पैंतीस फीसदी का भुगतान करना होगा। जी दोस्तों, ये एक बड़ी अपडेट थी। और दूसरी अपडेट दोस्तों आपको और बता दूं कि जो <clears throat> सातवां वेतन पे है उससे डीए में बढ़ोतरी को हरी झंडी दिखा दी गई है। इससे कर्मचारियों को होगा फ़ायदा, जाने कैसे। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि डीए बढ़ोतरी को लेकर के हरी झंडी दिखा दी गई है। अब वैश्विक महामारी ने जो कोविड उन्नीस है ने उसको तगड़ा झटका दिया है, खासकर आर्थिक मोर्चों पर आम से लेकर खास हो गया और फिर निजी क्षेत्र से लेकर के प्राइवेट से जुड़े सब पर असर पड़ रहा है। इसी संकट के बीच उन दिल्ली सरकार के उन कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर आ रही है जो लंबे समय से अपने जो डीए में इजाफा की आस लगाए बैठे हुए हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व वाले आप सरकार ने अपने कर्मचारियों को डीए बढ़ाने का फैसला लिया है। जी दोस्तों, मैं आपको बता दूं इस अपडेट के बारे में जो कि अन्य श्रमिक है जो यूएसएसएस और अन्य जो श्रेणी में आने वाले कर्मचारियों को सिफारिश के हिसाब से डीए मिलेगा। चार दिसंबर को इस इसके बारे में जानकारी देते हुए राजधानी के डिप्टी एसएम मनीष सिसोदिया ने कहा था कि उनकी सरकार ये सुनिश्चित करेगी कि कोरोना वायरस से जो संकट काल के दौरान कर्मचारी जो सरकारी कर्मचारियों को समय से तनख्वाह मिले। और बता दें कि दिल्ली का श्रम विभाग का जो प्रभार भी सिसोदिया के ही पास है। जानकारी के मुताबिक यूनिकल वर्ड्स के लिए मासिक वेतन पंद्रह हज़ार चार सौ बानवे रुपये, पाँच सौ छियानवे रुपये एक दिन का, और जो एस एस वर्ल्ड है के लिए सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार उनसत्तर रुपये जो कि छः सौ सत्तावन रुपये प्रतिदिन के लिए हैं। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये डीए के डीए के रूप में विस्तृत बताया गया है। सेकंड वर्क्स के लिए जो अट्ठारह हज़ार सात सौ सत्तानवे रुपये मासिक, एक दिन के सात सौ तेईस रुपये तय किए गए हैं। तो दोस्तों दूसरी अपडेट ये थी और बढ़ते हैं तीसरी अपडेट की ओर, देखते हैं क्या लगाई गई है। अप्रैल से बदल जाएंगे आपकी सैलरी से जुड़े ये नियम, करोड़ों कर्मचारियों को होगा असर। जी हाँ दोस्तों, करोड़ करोड़ों जो कर्मचारी हैं उनको इसका असर होगा।
जी हाँ दोस्तों, अप्रैल 2021 की बात कही जा रही है, जिससे करोड़ों कर्मचारियों को इसका असर होगा। देखते हैं क्या असर बताया जा रहा है। दोस्तों, अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें। अप्रैल महीने से कर्मचारियों की सैलरी, पीएफ और ग्रेजुएट के नियमों में बदलाव होने जा रहा है। केंद्र सरकार ने ऐसे कंपनसेंस नियमों का लागू करने का ऐलान बना रही है, जिसकी वजह से कंपनियों की जो बैलेंस शीट में बदलाव देखने को मिलेगा। और अप्रैल महीने अप्रैल महीने से कर्मचारियों की सैलरी, पीएफ और ग्रेजुएट के नियमों में बदलाव किया जाएगा। जी दोस्तों, इस नियमों नियमों की वजह से कर्मचारियों की सैलरी, शिल्प प्राई प्रोविडेंट फंड, ग्रेचुटी हाथ में आने वाले सैलरी भी है। आपको बता दें, ये नियम पिछले साल संसद से पारित हुआ है, वेज कोड का हिस्सा है और अगले फाइनेंशियल ईयर से ईटी की खबर में मुताबिक इन नियमों के बाद कंपनी की ज़्यादातर पे बदलाव देखने को मिलेगा। और बता दें कि रिटायरमेंट के बाद ग्रेजुएटी की रकम बढ़ जाएगी और ग्रेजुएटी का कैलकुलेशन बेसिक सैलरी के आधार पर होगा। दोस्तों, आज की ये थी तमाम बड़ी खबरें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। हमारे चैनल पर आपको पूरे दिन की EPS 95 पेंशनरों के लिए पूरे दिन की अपडेट एक ही वीडियो के अंदर मिल जाएगी। आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।